Hello friend, this is Rahul, welcome to my YouTube channel Vats IAS. Vats IAS YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। तो आज हम अभी पढ़ रहे हैं Delhi Sultanate ki kala aur sanskriti के बारे में। तो उसका दूसरा पार्ट आज हम स्टार्ट करेंगे। Delhi Sultanate ki kala aur sanskriti के अंतर्गत sthapaty kala के बारे में पढ़ रहे हैं, तो उसी का सेकंड पार्ट आज हम स्टार्ट कर रहे हैं। देखते हैं इसमें क्या है। तो देख लेते हैं अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग वंश के अलग-अलग राजाओं ने किस प्रकार के स्थापत्य कलाओं के विकास में अपना योगदान दिया, किस प्रकार की इमारतें बनवाई, क्या-क्या योगदान रहा, इसको देखते हैं। आप सब लोगों को पता होगा कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था कुतुब मीनार, लेकिन अब और कुतुबुद्दीन ऐबक ने एक चीज़ और बनवाया था, कुतुल इस्लाम मस्जिद। लेकिन कुतुबुद्दीन ऐबक के जीवन काल में कुतुब मीनार का कार्य पूरा नहीं हो पाया था। उसको किसने कंप्लीट करवाया था? इल्तुतमिश ने। ठीक है, अब यहाँ पहला पॉइंट ये स्टार्ट होता है जो लिखा है यहाँ पे कि कुतुल इस्लाम मस्जिद को और बड़ा बनवाया। किसने बनवाया? फिर से वही नाम यहाँ पे भी आता है, इल्तुतमिश। ठीक है, मतलब कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुल इस्लाम मस्जिद को बनवाया था, लेकिन उसकी मृत्यु के बाद। किसकी मृत्यु के बाद? कुतुबुद्दीन ऐबक। ठीक है, इल्तुतमिश ने कुतुल इस्लाम मस्जिद को और बड़ा करवाया, मतलब कि उसको बनवाया नहीं, मतलब कि उसका साइज बड़ा करवा दिया और अधिक क्षेत्रफल में उसको कर दिया। ठीक है, आकार बड़ा कर दिया। ठीक है, किसका योगदान था इसमें? इल्तुतमिश, सॉरी इल्तुतमिश का। ठीक है, अब उसके बाद देखते हैं उसके और उसके बेटे के नाम पर। ठीक है, यहाँ पे कुछ मिस्टेक हो गया था, दो बेटे लिखा है, ये गलत है। उसके, उसके किसके लिए, मतलब इल्तुतमिश के लिए आया है। ठीक है, उसके और उसके बेटे के नाम पर। किसके बेटे? इल्तुतमिश का बेटा। ठीक है, दो कब्रों का निर्माण कराया गया इसी काल में, मतलब उसी टाइम पीरियड में। और इल्तुतमिश की कब्र कहाँ पे है? कुतुब मीनार के पास। कुतुब मीनार कहाँ पे है? ये पड़ता है महरौली के पास, दिल्ली में। ठीक है, तो उसी की तू सॉरी कुतुब मीनार के पास ही इल्तुतमिश की कब्र भी बनाई गई है। क्लियर है, आगे चलते हैं। अब आगे बात करेंगे अलाउद्दीन खिलजी की।
अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली के दूसरे शहर सीरी की स्थापना की। दूसरा शहर क्यों? दिल्ली तो खुद एक शहर है, ठीक है। तो दिल्ली के पास अब दूसरे नगर का दूसरे नगर का निर्माण कराया, मतलब की स्थापना किया। किसने किया? अलाउद्दीन खिलजी ने। और शहर का नाम क्या था? सीरी, ठीक है, क्या नाम है? सीरी। और कुतुब मीनार के पास ही उसने अलाई दरवाजा का भी निर्माण कराया। ये वाला इंपॉर्टेंट है, अलाई दरवाजा। अलाई दरवाजा किसने निर्माण करवाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। और ये कहाँ पे है? कुतुब मीनार के पास में है। और इसके अलावा उसने पानी के विशाल कुंड का निर्माण करवाया, ठीक है। और उसको बोला जाता है हौज खास। हौज खास कहाँ पे है? हौज खास ये दिल्ली में, ये भी है। दिल्ली मेट्रो लाइन की बात करें तो ये येलो लाइन पे पड़ता है, ठीक है, हौज खास। और हौज खास का निर्माण किसने कराया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। वास्तव में हौज खास कुछ और नहीं, बस एक बड़ा सा टैंक था जिसमें जल को एकत्रित किया जा सके, ठीक है। और अलाई दरवाज़ा जो था इसको बहुत ही सुंदर तरीके से बनाया गया है और इसी दरवाजे से कुतुब मीनार की मस्जिद में प्रवेश लिया जाता था, ठीक है। अलाई दरवाजे को बहुत ही सुंदर ढंग ढंग से बनाया गया है और इसी से लोग कुतुब मीनार की मस्जिद में प्रवेश करते थे, ठीक है, प्रवेश करते थे। गयासुद्दीन तुगलक, इनकी बात करते हैं। खिल खिलजी वंश हो गया, अब तुगलक वंश के बारे में बात कर रहे हैं। तो तुगलक वंश का पहला शासक कौन था? गयासुद्दीन तुगलक। गयासुद्दीन तुगलक ने दिल्ली के तीसरे शहर तुगलकाबाद का निर्माण कराया। तीसरा शहर कैसे? पहला शहर दिल्ली, दूसरा सीरी अलाउद्दीन खिलजी का, अब तीसरा तुगलकाबाद किसने कराया? गयासुद्दीन तुगलक ने। और गयासुद्दीन तुगलक की जो कब्र बनाई गई वो लाल बलुआ पत्थर से बनाई गई और ये पंचमुखी संरचना है। पंचमुखी मतलब सॉरी पंचभुजी, पंचभुजी का मतलब पांच भुजाओं वाली, ठीक है। जैसे त्रिभुज में तीन भुजाएं, चतुर्भुज में चार भुजाएं, वैसे ही पंचभुज में पांच भुज सॉरी पांच भुजाएं, ठीक है। कितनी हो गई? एक, दो, तीन, ठीक है, चार, ये जो रचना मैंने बनाई, कितनी भुजा है इसमें? पाँच। तो ये है पंचभुजी रचना, इसी टाइप की, ठीक है? इसी टाइप की कुछ रचना है वो, पंचभुजी संरचना। और जिसका आकार अनियमित है, ठीक है? फिक्स नहीं है। और इसके ऊपर के भाग में हिंदू मंदिरों के तरह कलश और आमलक का निर्माण कराया गया है, ठीक है? कलश और आमलक जो है हिंदू मंदिरों में बनाए जाते हैं, लेकिन जो ये गयासुद्दीन तुगलक की कब्र है, उसमें हिंदू मंदिरों के तरह कलश और आमलक का निर्माण किया गया, ठीक है? आगे चलते हैं। तुगलक वंश के ही एक और शासक हैं फिरोज शाह तुगलक। अब इन्होंने दिल्ली के चौथे शहर की स्थापना की है, फिरोजाबाद। चार कैसे हुए चौथा शहर? अभी बताया था, पहला दिल्ली हो गया, दूसरा सीरी हो गया अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, तीसरा हो गया तुगलका सॉरी तुगलकाबाद गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा, और चौथा हो गया फिरोजाबाद फिरोजाबाद फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। क्लियर है? और फिरोज शाह तुगलक को ही तुगलक वंश के सबसे बड़े स्थापत्य कला के निर्माता के रूप में देखा जाता है। क्यों? क्योंकि इसने बहुत बड़ी बड़ी इमारतें और बहुत बड़ी बड़ी चीज़ों का निर्माण कराया स्थापत्य कला के दृष्टिकोण से। फिरोज शाह तुगलक को स्थापत्य कला के निर्माता के रूप में देखा जाता है, सबसे बड़े स्थापत्य कला के निर्माता तुगलक वंश में। क्यों? क्योंकि उसने बहुत सारी इमारतों, बहुत सारे शहरों का निर्माण कराया, जैसे कि फिरोज शाह कोटला, ये दिल्ली में है। इसके अलावा जौनपुर, फिरोजाबाद, फतेहाबाद, हिसार, इन सभी शहरों की स्थापना कराई। किसने? फिरोज शाह तुगलक ने। और मध्यकालीन शासकों के बारे में एक खास बात है कि वो पहले से मौजूद इमारतों का रख रखाव, मरम्मत आदि कम करते थे। वो लोग ये ध्यान देते थे कि ज़्यादा से ज़्यादा नई इमारतें बनाई जाएं। ये लगभग मध्यकालीन शासकों में सब यही करते थे, लेकिन फिरोज शाह तुगलक ने उल्टा किया। इसका मतलब कि उसने पुरानी इमारतों के रख रखाव पर अधिक ध्यान दिया और मरम्मत सॉरी मरम्मतें भी करवाई, जिसमें कुतुब मीनार भी शामिल है। उसने कुतुब मीनार की भी मरम्मत करवाई थी। और चौदहवीं शताब्दी के आते आते इन इमारतों में प्रमुख बदलाव आया। अब पुराने व सकरे आर्क वाले दरवाजों के स्थान पर बड़े आर्क वाले दरवाजे बनाने लगे। मतलब कि जो पुराने दरवाजे होते थे उस सब में सकरा आर्क होता था, ठीक है। लेकिन अब जो नए दरवाजे बनने लगे इसमें बड़ा आर्क होता था, ठीक है। आर्क मतलब चाप, ठीक है, कुछ इस तरह से, ठीक है।
अब ये कला कहाँ से आई थी? ये आई थी पर्सिया से, ठीक है। पर्सिया मतलब आज का ईरान। और भारतीय कारीगर इसकी मजबूती को लेकर संशय में थे, मतलब कि भारतीय कारीगरों को लग, संदेह था कि ये मजबूत रहेगा कि नहीं रहेगा, इसीलिए उन्होंने इसमें सपोर्ट के लिए लकड़ी की बीमों को दरवाजों के पास लगा दिया। मतलब कि भारत के जो कारीगर थे उन्हें विश्वास नहीं था कि ये मजबूत रहेगा कि नहीं रहेगा, ये टिक पाएगा लंबे समय तक या नहीं टिक पाएगा, ये सब संदेह था भारतीय कारीगरों के, इसलिए उन्होंने इसको पूरी तरह से लागू नहीं किया, जबकि इन्होंने कुछ बदलाव के साथ लागू किया। और बदलाव क्या था? लकड़ी की मोटी बीमों को दरवाजों के पास लगा दिया गया। क्लियर है? और लोधी वंश के दौरान क्या हुआ था कि दोहरी गुंबदों का प्रचलन हो गया था, ठीक है। इन्हें एक के ऊपर एक करके बनाया जाता था, ठीक है। लोधी वंश के दौरान दोहरे गुंबदों का प्रचलन हो गया था, जिन्हें एक के ऊपर एक करके बनाया जाता था, मतलब कि एक गुंबद बनेगा फिर उसके ऊपर फिर से एक गुंबद बनेगा, ठीक है। और मुबारक सैयद और सिकंदर लोधी की कब्रें इसी तरह से बनाई गई, मतलब कि मुबारक सैयद और सिकंदर लोधी जो शायर जो शासक थे और उनकी जो कब्रें थी इन शासकों की, वो भी इसी तरह से बनाई गई, मतलब कि इनकी कब्रों में एक गुंबद बनाया गया, फिर उस गुंबद के ऊपर फिर से एक गुंबद बनाया गया, मतलब डबल गुंबद, डबल डोम, ठीक है। और वहीं पर बड़ा गुंबद, छोटा खान का गुंबद और बड़ा खान का गुंबद का भी निर्माण कराया गया है। और किसमें कराया गया? वर्गाकार, वर्गाकार डबल डोम, ठीक है। वर्गाकार का मतलब इस तरह से, एक तो गुंबद होता है गोलाकार ऐसे बनता है, सॉरी ऐसे ऐसे, ठीक है, इस तरीके से बनता है, लेकिन वर्गाकार इस तरह से बनेगा, ठीक है। तो वर्गाकार गुंबद मतलब एक गुंबद इसके ऊपर फिर एक गुंबद, इसके ऊपर फिर से एक, एक गुंबद, ठीक है, ठीक है, इस टाइप में, मतलब एक वर्गाकार गुंबद उसके ऊपर फिर से गुंबद, ठीक है, इस तरीके से। यह है वर्गाकार गुंबद, यह है गोलाकार गुंबद, ठीक है। यह है होता है सिंगल गुंबद, और एक गुंबद के ऊपर दूसरा गुंबद अगर बन जाए तो उसको बोलते थे डबल डोम, यानी कि दोहरा गुंबद या फिर एक के ऊपर एक गुंबद, ठीक है। ये हुआ दिल्ली के Delhi Sultanate ki sthapaty kala और कला और संस्कृति का दूसरा भाग।
ठीक है, अब इसके आगे आगे की वीडियो में जो थोड़ा बहुत पार्ट बचा है उसको कवर करेंगे। आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।